आला है रुतूब हजरती खुतुबुलमदार का साया है उन्पे रहे मतिये परवर्दिगार का आ जिस रहा से गुजरे है वो इशक रसूल में जिस रहा से गुजरे है वो इशक रसूल में हर जर्रा फुताब है उस रहे गुजार का जिस राह से गुज़रे हैं वो इश्क रसूल में हर जर्रा आफ़ताब है उस रह गुज़ार का इसलिए कहना है लो शौक से सुनो के ये सुनने की बात है लो शौक से सुनू के ये सुनने की बात है कुद्बुलमदार की ये सवाने हयात है कुद्बुलमदार की ये सवाने हयात है लो शौक से सुनो के ये सुनने की बात है लो शौक से सुनो के ये सुनने की बात है लो शौक से सुनो के ये सुनने की बात है कुद्बुलमदार की ये सवाने हयात है कुद्बुलमदार की बात है समात कीजेगा यहां से हरत बदी उत्दीन शाहमदार रहमत लाले की सवाने हयात का वागया कहना है बेशक बदी उत्दीन बड़े वावकार है अल्लाह के वली हैं वो कुद्बुलमदार है हजरत अली से मिलता है शिजरा जनाब का रहता है तस्त उन पे रिसालत मुआब का सेयद अली जनाब के वालिद का नाम है सादात से मनसूब है उंचा मकाम है मा फातुमा सानी है बीवी हाजरा भी है वो नेक पारसा है बड़ी सेयदा भी है सेयद बहाउतीन है तादा जनाब के और सेयद अबदुल्ला है नाना जनाब के उंचा मकाम रखते हैं वो हसबो नसब में हजरत का खान तान था आबाद हलब में पहले ही बिलादत से वली शाह मदार की वालिद को गैब से ये बिशारत अता हुई परसं तो पैदा होगा एक ऐसा जनाब का पाइस बने का देहर में वो इनकलाब का पीरा नए हयात को खुलशन करेगा वो सुलमत का दूं को नूर से रोशन करेगा वो देगा सबक वो लोगों को अच्छे उसूल का भर भर के जाम देगा वो इश्के रसूल का वो मारुफत के इल्म का दंका बजाएगा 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 बंदों को वो खुदा की इबादत सिखाएगा बंदों को वो खुदा की इबादत सिखाएगा बंदों को वो खुदा की इबादत सिखाएगा वो मारुफत के इल्म का दंका बजाएगा और बंदों को वो खुदा की इबादत सिखाएगा ये बशारत होती है आपके वालिदे माजित को पैदाएश से पहले लेकिन जब आप पैदा हुए तो क्या हुआ समाथ किरेगा जब पैदा हो तो तरबियत देना उसे भली रोशन जमीर होगा वो अल्लाह का वली सेद अली ये सुनके हुए दिल में शाद काम के मंतजर के आएगा फरसंद नेक नाम कुछ दिन के बाद रब ने किया उनको फैजिया यानि यकुम शवाल को पैदा हुए जनाब सन 442 हिजिरी है किताब में पाजों को इख्तिलाफ है सन के हिसाब में हजरत यकुम शवाल यानि एद की पहली तारीफ को हजरत बती उतीन शह मदार इस दुनिया में तश्रीफ लाए सन 442 हिजिरी थी लेकिन कुछ लोगों के इख्तलाफ है कुछ लोग आपकी पैदाइश की तारीफ सन 242 हिजिरी भी कहते हैं लेकिन इनी दोनों में से एक आपकी पैदाइश की तारीफ है होते ही पैदा आपने सजदा अदा किया और कलमा ए रसूल पड़ा है यही लिखा कहती है उनकी वालिदा ऐसी हुई जमक बस नूर नजर आ रहा था परशता बलक माबाप के साए में हुए परवरिश जनाब फैदान मुस्तफा से हुए आप फैजिया तिफली ही में बुजुर्गी के आसार थे आया सुनते थे पांचों वक्त की वो गोर से अजां सुनते अजां तो छोड़ते थे पीना दूद का वो शोते बाप माई उनकी देख कर अदा आलिद कुरान पढ़ते तो खुश होते थे हुजूर्ग था एद शीर खारी में ये आपको शओूर्ग जब चार साल चार महीने के हो गए जब चार साल चार महीने के हो गए वालिद ने बिठाया उन्हें पढ़ने के बास्ते वालिद ने बिठाया उन्हें पढ़ने के बास्ते वालिद ने बिठाया उन्हें पढ़ने के बास्ते के बिठाया उन्हें पढ़ने के बास्ते अगर शह मदार साह क्यों जब चार साल और चार महीने के हो गई तो आपके वालिद ने आपकी तालीम और तरबियत के लिए पढ़ने के लिए बिठाया आपको किसने तालीम दी और किस तरह तालीम दी समात कीजेगा हजरत हुजैफा शामी ने तालीम खूब दी पूरा कुरान पाक और तफसीर पढ़ा दी फिरात फिकास सर्फो नहिव खैय खिंदसा मन्तक रियाजी और खवायत सभी पढ़ा फिर इल्मे की मियां के सभी तरजे पढ़ लियें थी उम्र चौधा साल की आलिम भी हो गए उस्ताद से करते थे सवालात इस तरह बच्चों से पूछा करते हैं उस्ताद इस तरह उस्ताद को हैरत थी मसरत भी बेहसाब कहते थे जमाने में ये लाएगा इंकिलाब इस उम्र में ये शान की हजरत मदार की ये आरुजू थी जलवे परवर्दिगार की एक दिन कहा ये बाप उसे दिल शाद कीजिए अब हज की इजासत मुझे सरकार दीजिए ये बात सुन के बाप को सकता हुआ मगर परमाया नेक काम है अच्छा करो सफर सामाने सफर कुछ न लिया घर से चल पड़े पैदल ही सफर करके वो मक्का पहुँच गए करके तवाफ काबा मसरत उने मिली अरका ने हज अदा किये हजरत ने बाखुशी इश्के रसूल का किया तै आपने जीना इश्के रसूल का किया तै आपने जीना इश्के रसूल का किया तै आपने जीना मक्के से बाप आदा ही पहुचे वो मदीना मक्के से बाप आदा ही पहुचे वो मदीना मक्के से बाप आदा ही पहुचे वो मदीना मक्के से बाप आदा ही वो मदीना मक्के से बाप आदा आदा ही वो मदीना हजरत शाह मगार साथ इस तरीके से हज बैतुल्ला की जियारत के लिए जाते हैं और कावे का तवाफ करने के बाद जब उन्हें मसर्द मिलती है और हज की सारे अरकान अदा हो जाते हैं तो आप मक्के से पैदल ही मदीने तक जाते हैं उसके बाद जब आप दरे रसूल पर पहुँचे तो वहां क्या हुआ समात फरमाईए सरशार कर दिया उन्हें इश्क रसूल ने महका दिया इमान अकीदत के फूल ने जाकर दरे रसूल पे जिस दम दिया जरी मेरा जे इश्क मुस्तफा हासिल उने हुई देखा नजर से जिस घड़ी रोजा हुजूर का देशे निगाहा आ गया जलवा हुजूर का चाली सुनेहरी रोजा ये अनुवर की चूम कर विरते दुरूते पाक किया जूम जूम कर दीवान कि ये इश्क में यूँ शादुमा हुए क्या क्या ख्याल आए के आसूर अबा हुए इस सुपे खुदी ने आपको कामिल बना दिया सरकार आए खाब में जलवा दिखा दिया हजरत अली भी साथ थे प्यारे हुदूर के दोनों ने दिये जाम तरीकत के नूर के परमाया ये हुदूर ने शाह मदार से अब हिंद चले जाओ अरब के दयार से तब लीग करो तीन की हिंदो स्था में तुम है लाओ हक की रोशनी हिंदो स्था में तुम सरकार ने मदार को सब कुछ अता किया सरकार ने मदार को सब कुछ अता किया कामिल वली बना दिया जलवा दिखा दिया कामिल वली बना दिया जलवा दिखा दिया कामिल वली बना दिया जलवा दिखा दिया सरकारी दो आलम से जबाब को यूकम मिलता है ति तुम हंदोस्तान चले जाओ तो आप हंदोस्तान किस तरह से आते हैं और यहां पर आगर लोगों को किस तरह से अच्छी तालीम देते हैं समात कीजेगा वारफ्तिगी ए इश्क के तैकर के मरहले शहर रसूल पाक से वो हंदो को चले हंदोस्ता में आगए शाह मदार जब जो भी मिला हुजूर से पेशाया बाह तब जब आए पालनपूर में कुछ दिल किया खयाम तो ही तो रिसालत का दिया लोगों को पयाम फिर आपने वहां से भी आगे सफर किया अज में रुमे जनाब ने जब पाया दा अखला वाजा मुईनु तीन से हजरत ने बात की उस जा पे तबियत लगी आली सिफात की एक को कुला पहाड़ी पे फरमाया फिर कयाम मसुरू फे अबादत हुए बाजोक नेक नाम फिर हज का शौक सुए अरब लेके चल दिया हजरत मदार मक्का गए और हज किया कुछ दिन ठहर के आप मदीने में आ गए कुछ रोज ठहरे फिर नजफ अश्रफ चले गए रोजें पे अली मुर्तुजा के जिस घड़ी गए हजरत अली ने उनको मरातिब अता किये फिर आपको नभी ने विशारत दिये कहा तुम जाओ मुलके हिंद करो काम दीन का तुम जाओ मुलके हिंद करो काम दीन का इन दोस्ता महरूम है कल्बी शओर से दिल जगमगाओ सब के सदाकत के नूर से अनोज के करीब एक तालाब है बड़ार आती है या अजीज की तालाब से सदार जाकर वहीं कयाम करो मुस्तकिल मदार तुम जाओगे तो आएगी पीराने में बहार दालाब खुशक होगा पहुचते ही तुम्हारे आवाज बंत उहोगी वो बदलेंगे नाजारे तुम बस वहीं पे रुकुना वो मसकन है तुम्हारा अल्छाने लिखा वहीं मदुफन है तुम्हारा कलकत तुम्हारे नाम का डंका बजाएगी क्यूंके तुम्हारे आस्तां से फैद पाएगी सुनके पिशारत नभी शाह मदार पर एक कैफ तारी हो गया फौरन किया सफर तैबा से आप आ गए हिंदोस्तान में अब चार चांद लग गए थे शान बान में तब लीग करते जा बजा पुस्ताम को गए लोगों को फैदियाब किया तरस दीन से पुस्ताम में मजार पे मुर्शिद के ठहर कर याद इलाही में रहे मसरूफ मुकरर फिर मुक्तलिफ मकाम बे शहरों की सेर की बिर मुक्तलिफ मकाम बे शहरों की सेर की दीने रसूल पाक की फैलाई रोशनी दीने रसूल पाक की फैलाई रोशनी दीने रसूल पाक की फैलाई रोशनी दीने रसूल पाक की फैलाई रसूल पाक की फैलाई दीने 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 रसूल पाक की फैलाई मदिने मुनवरा से आप हिंदोस्तान में आ गए और जा बजा दीन की तवलीख करते हुए अपने पीरो मुर्शित के मजारे पाक पर गए आपके पीर का मजार उस्ताम में है वहां जाने के बाद और फिर मुख्तलिफ शहरों की सहर करते हुए आप कहा जाते हैं समात कीजेगा काबुल में गए आप उन्हें एक जा किया कयाम हमुराह थे मुरीद और खुदाम उनेक नाम पानी कुएं से लाने को खुदाम उसे कहा पहुचे कुएं पे जिस घड़ी खुदाम क्या हुआ मौजूदा शर्पसंदों ने रोका उन्हें कहा पानी तुम्हें कुएं का ना मिल पाएगा जरा हजरत अपने खादिमों को जब कुएं पर पानी लेने के लिए भेशते हैं तो वहाँ पर मौजूद कुछ शर्पसंद आप के खुदामों को रोकते हैं और कहते हैं के तुम्हें कुएं का पानी नहीं मिल सकता लेकिन जब खुद्दाम वापस आकर ये वाक्या हदरत से बयान करते हैं तो क्या होता है समात कीजिएगा वापस हुए खुद्दाम तो अजरत ने ये कहा कहना कुएं से पानी दे अजराह मुस्तफा वापस गए खुद काम कुएं पर दिये सदा बोड़ा सा पानी दे हमें तू बहरे मुस्तफा पानी कुएं से आ गया बाहर को बह चला चारों तरफ था पानी का सैला पुजा बजा बरतन में अपने पानी जो खुद काम ने भरा पानी कुएं से नीचे फिर अपनी जगा गया मगरूर शर पसंदों ने देखा जो ये समा कदमों पे शाह मतार के गिर कर कहा अमा हजरत ने उनको धर गुजर परमाया प्यार से सब मुस्तफीज हो गए खुद बुल मतार से ऐसे ही चंद वाकयात रूनमा हुए मानू सु फिर तो शहर के शाह गजा हुए भैली तमाम मुलक में शहरत जनाब की भैली तमाम मुलक में शहरत जनाब की भैली तमाम मुलक में शहरत जनाब की फिर तो मुरीद हो गई खलकत जनाब की फिर तो मुरीद हो गई खलकत जनाब की फिर तो मुरीद हो गई खलकत जनाब की अगरात इस वक्त आप शहमदार साब की कुछ करामाते सुन रहे हैं लीजे एक बड़ी मशूर करामत समात फरमाईए एक शखस अंधी लड़की को लाया हुदूर में रो रो के अर्ज करने लगा ये हुदूर में लाचारूं बेकसूं मुझे है यही लड़की पैदाइशी अंधी है करूं किस तरह शादी मैंने हजार मिन्नते की हर जगा गया शादी के लिए कोई भी राजी नहीं हुआ रंजो अलम से आप ही कुछ को छुडाईये ऐ शाह मेरी बेटी की शादी कराईये मैं मर गया तो कौन मदद इसकी करेगा माजूर अंधी लड़की को फिर कौन भरेगा पर याद उस गरीब की सुनकर हुदूर ने बारन दुआ की सुन ली जो रब गफूर ने जिस तम दुआ की हजरते शाहे मदार ने ना बीना तो बीना किया पर वर्दिगार ने फिर गाउं शहर पसबों के लोगाए शाद शाद हजरत ने उनको दीन से परमाया बा मुराद फिर आप ने लाहोर की जानिब सफर किया कुछ दिन रहे लाहोर में दर से वफा दिया लाहोर से फिर आप ने देली किया पयाम पीने रसूले पाक का सब को दिया पयाम शाहोगदा को दीन से सरशार कर दिया शाहोगदा को दीन से सरशार कर दिया वीरा ने हयात को बुलजार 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 कर दिया